सुरा मेरी नज्च पम्मड कानवेर ननी सिखा पजिंग समाधियामी सुरा मेरी नज्च पम्मड कानवेर ननी सिखा यह जो आप लोग देख रहे हैं यहाँ पर एक स्टैचू है इसको जिरा ध्यान से देखेंगे अगर आप इसको ध्यान से देखेंगे इसमें नीचे एक मटका है साइड में दो कमल की जो कलियां होती हैं वो हैं और कमल के दो फूल है उपर हाती हैं और हातियों की सूण में दो मटके हैं और वो कुछ डाल रहे हैं और उसके उपर कुछ धंब लिपी में लिखा हुआ है और ये इस्थंब है पत्थर है जो मोतिलाल आलंचंजी हैं तैसिलदार साब हैं वो धंब लिपी के बहुत बड़े जानकार हैं आज हमारे पैनल में हैं उनको ये सुवए मैंने भेजा था कि जराए बताईए कि इसमें धंब लिपी में क्या लिखा हुआ है तो वो बताते हैं कि धंब लिपी में ये लिखा हुआ है पत्थर को दान करने वाले का नाम ये पत्थर इसलिए बहुत important है क्योंकि बहुत सारी जो कहानिया है वो पत्थरों में हैं और पत्थर बोलते हैं पत्थर अपनी आवाज खुद बोलते हैं बताते हैं कि पत्थर क्या कहना चाहे देए इसको ध्यान से देखिए कि इसमें बीच में एक महिला है ये कमल के फूल बताते हैं कि ये बुद्ध से सम्मदित है क्योंकि बुद्ध का कमल से बहुत बड़ा नाता है और कमल को यानि फुन्डी के बोलते हैं वो कमल के फूल को बोलते हैं और जलज भी कमल के फूल को बोलत और यह चिन्न है जैसे राज चिन्न होते हैं जैसे आज हमारे जाजा का जो चिन्न है वो चार शेर हैं जैसे वीदा पिकपल यानि स्रमण संग का जो चिन्न है वो वी है वैसे ही जो नागवन सी लोग थे यानि हम लोग थे तो हमारा जो पहचान थी वो यहाती था इसको नाम है गजबी बोलते हैं और ये जो उपर मट्की डाल रहा है जो उसमें ये दरसल हमें जो लेटेस्ट फोटो बताए जाते हैं जो दिखाए जाते हैं उसमें ऐसा बताए जाता है कि ये सौने की गिन्या है जिसको धन कहते हैं जबकि सौने की गिन्या और धन का उस समय पाल वो पाली में पुरानी भासा में बुद्ध से पहले की भासा में धन सब्द नहीं है धाई बोला करते हैं धाई यह सारे सब्द पाली के हैं वैसे ही धाई है तो धाई सब्द का मतलब होता है ग्रेंज यानि कि जिनको आज की समय हम धानने बोलते हैं तो जब हम कहते हैं कि धन धन धानने से भरपूर रहना तो धन सब्द जो बना है वो धही से बना है और धन का मतलब जो होता है धन वित्ती पाली के अंदर होता है जो आपका ग्यान का संग्र है यानि जिसके पास ग्यान का संग्र है उसको धहीवान या धहीवन्तु या धन्वान बोला करते थे क्योंकि पहले जो धन था वो ग्यान का होता था और जो धही वंतु है यानि जिसको धान वंतु या धन वंतु बोलते हैं या धन वंती या धन वंतुरी या आज के समय धन वती उसको हम कहते हैं उसको पास बड़ा धन है मगर पुराने समय का जो धन है वो या तो घ्यान है और या फिर जो धन है जो ग्रेंस आते हैं तो आप ये ध्यान दीजिए कि आज के समय जब ये कल का दिन मनाया गया तो हमारे खेतों से जो आ रही है फसल वो कौन सी है उस फसल का नाम है तंडुल चावल नहीं है पाली में चावल सब्द नहीं है तो तंडुल सब्द है तो तंडुल जो सब्द है और उसमें जो धई है यानि धई किसके है तंडुल के तो धई तंडुल वती यानि कि वो महिला है वो है धई तंडुल वती यानि कि चावल वाली महिला जिस लख लख बोला जाता है लख मी यानि लख जो उसके धाई है उनकी वो मालिक है लख मी तो लख मी की जो तस्वीर है वो ये है इसको धनवंतरी भी बोल सकते हैं धनवंतु भी बोल सकते हैं और लख मी बोल सकते हैं और आप ध्यान देंगे कि हमें जो कहानी सुनाई जाती है वो ये सुनाई जाती है कि कोई व्यक्ति आया युद्ध जीत के आया और उसके आने पे जो दिये जलाए गए उसकी खुशी में मनाया गए जबकि पूजा जो करते हैं घरों में वो लखमी की करते हैं यानि जिसके पास धाई हैं धान हैं ल लख्मी की पढ़ते हैं, तो सारी महिला लख्मी हैं, यानि कि सारी महिला धन वनती हैं, सारी महिला धन वनती हैं, तो कहते हैं कि ये धन आएगा, तो क्यों सा धन आएगा, जिसको आप धान बोलते हैं आज के समय, यानि धही से धान हो गया, धान आएगा, और आज भी इस छे जाता है द्धहीं कि ले जांगा जाता है तंडन के ले जाना जाता एक चीजीौ इस पश्ट कर लीजिये कि जो फैस्टिवल ये ट्थर बताता है ये पत्थ demon pra ».Das दिखा हुआ है फिर अगला दिन जो आता है क्या आता है आप थान घर में आ गया तो धान को चैक करनाront कि आ है काली 14 आज का दिन बोलते हैं काली 14 इसनी है कि काला है कि सारा पक्स कौन सा है कढ़े पक्स चला है कढ़े पक्स का मतलब है कि जब चंद्रमा धीर धीरे खतम होता है कढ़े माने काला होता है तो काला पक्स चला है तो काले पक्स में महिलाएं क्या करी है जो नया धही आया ध पाद बोते हैं वो बनाती है और वो खाके चेक करती है काली चौदस में अगर आज भी आप देखेंगे तो काली चौदस में यही पकवार बनता है घरों के अंदर जो नए चावल से बनता है और चावल को चेक करते हैं फिर इसके आगे आप बढ़ेंगे तो आगे जो नाम द मिलता दरसल दीपावली वंसावली या सब्दावली जो बाद में आवली सब्द लगता है आवली का मतलब होता है पंक्ती में लाइन में दीप की पंक्ती है तो दीपावली हो गया सब्द की पंक्ती है सद्द की है तो सद्दावली हो गया और अगर वंस की पीछे से पंक्ती चली आ रही है तो वनसाबली हो गया, यानि आवली हो गया, तो वहाँ से आवली बना हुआ है, तो आप देखिए कि पूजा तो हो रही है लक्मी की वुद्ध के समय की जो धन बनती है, और नाम लिया जा रहा है कि कोई व्यक्ति युद्ध जीत की आया है तो उसके आने की ख पाली का नहीं है तो बुद्ध कहते हैं अपना दीपक आप बनो तो कैसे बनोगे अपना प्रिकास कैसे बनोगे क्योंकि वो तो कहते हैं कि जब तक आप खुद नहीं जलोगे खुद विपस्ना नहीं करोगे साधर नहीं करोगे तब नहीं करोगे आपका प्रिकास नहीं आने लगाते थे तेल तो रोज जलाते थे वो उस दिन कोई खास नहीं जला रहे हैं ऐसा नहीं है कि 305 दिन में सिर्फ एक बाद दीपक जलेगा उसे दिन दीपाबली होगी तरसल उस दिन धंब का प्रकास फ्यल रहा है और ऐसा प्रकास जो हमेंसा से जीवन को रोशन करेगा फिर दीपकों की जरूत नहीं है, पांच मुवम्बति हम जलाते हैं, कब से जलानी आरम होई, कब इसकी परंपरा बनी, इसके वारे में पता नहीं चलता कि हमने पांच मुवम्बति जला रहे हैं, तो क्या उससे पहले पांच दिये भी जलते थे, और आप ये बात ध्यान रखिए कि ये पंच सील के पांच दिये किसी भी कारीक्रम में स्टार्ट होने से पहले परंपरा है, यानि कोई भी कारीक्रम में स्टार्ट होता है, चाहिए सरकारी है, चाहिए गैर सरकारी है, तो एक आपको पीतल का दीपक मिलेगा, पताने उसका क्या नाम है आजकल, पंच दीप ब बिद्विहारों में और भारत के कई जगे पे जो अमावस वाले दिन आती यानि जो कल का दिन आता है वहां पर दीपक जलते हैं जोद्पुर का अंदर भी 84,000 दीपक जलते हैं और साउथ के कई मंदरों में भी दीपक जलते हैं क्योंकि मंदर जो होता है वहां होता है जहां म गोवर धन तो गोवर धन का जो दिन है वो यहां मत्रा की अंदर से बनता है यानि मत्रा से चलता है मगर चलता बेसक मत्रा से मगर नाम पाली में है तो कि गौ जो है गौ का मतलब हो है गौतम का वंस यानि गौतम का पूरा लाइनेज इसको गौत तो बोला जाता है पाली के अ ही होता है गाय के लिए धैनों बोला जाता है तो गौतम के जितने भी है जैसे गौतम धूली है तो जहां गौतम जा रहे हैं उसका धूर उड़ रहा है गौतम चरण है तो जहां गौतम जा रहे हैं वहां गौतम के चरण हैं गौतम पद हैं तो जितने भी गौ की चीज़ है, सारी सारी बुद्ध से है, तो यहाँ जो गौवर धन है, इसमें जो गौ है वो गौतम है, और वर माने होता है स्रेश्ट, और जो धन है, धन का मतलब है ग्यान का संग्र है, इसको गौतम वर धन भी बोल सकते हैं, गौतम वर धन भी बोल सकते है दोना का मतलब एक है तो लोग कहते हैं कि नहीं ये तो ये तो जो गाय गोबर करती है उससे है और उसका कुछ बनाना होता है तो ये गाय का गोबर है और गोबर को धन बोला जाता है गाय के गोबर को अगर आप धन बोलोगे तो भैस जो करती है उसको भी क्या गोबर बोलोग आपने, क्योंकि जो करती है गाय उसको मिनहे बोलते हैं, मिनहे का मतलब मल बोलते हैं, पाली के अंदर, तो गोबर तो सब्दी नहीं है पाली के अंदर, जो गाय के स्पेसल इस्तमाल होता हो, क्योंकि अब आदमी अगर लेटिन करेगा, टिक्टी करेगा, तो क्या उसको बोल तो उसके लिए गोवर बोला जाता है, यह बिलकुल जूट है, ऐसा नहीं होता, जानवरों की सारे जितनी फीसिस होते हैं, जितनी मिढ़े होती हैं, जितनी उनकी टट्टियां होती हैं, उनका एक ही नाम होता है, जिसको मिढ़े बोलते हैं, या मल बोलते हैं, इस से यह स्प है बहंतनाम का मतलब है जो भ्हныक हो जाए और बहंत शहीं भंते इस पड़ा हुआ है बहें को अंत करने बहें वाले जिनका बहें का to mm जो गया है ब्हदंत और भंते उसको जानने लगे हैं तो इतना समझ लीजिए कि भारत में जितने भी फेस्टिवल हैं वो भारत के लोगों के हैं अगर विदेश से कोई आदमी आएगा तो वो अपना फेस्टिवल लेके नहीं आता और योध्धा अगर आता है या कोई भगोड़ा आता है या कोई डाकू गिर आते हैं च्छापा म आरहा नहीं मनाते को इसे भारत के अंदरnem जो मुस्लिम आहे हैं जो वही अडॉट करते हैं जो मुसलिम बन गए हैं या जनी मिक्सिंग को कि वो कल्चर करते हैं मगर उनका कुछ खान पाँ सारा इंडिया इस्टायल में होता है रहना से ना होता हमकी सकल इंडिया नहीं होती है इसलिए यह कहना बुलकुल गलत है कि जिर्ष सर आपका अन्म्युट होगए हैं vibe अन्म्युट के जये artwork Èan ये बहुत अलक्षी बाद होगी के जो festival है वो festival हमारे नहीं है दरसल भारत के सारे festival जो बने हुएं ह وो यहाँ की फचल की ओपर बने होगी जैसे अभी जो इससे पहले आता दसेरा आता है उसमने आप देखेंगे कि जो आप उगा के देखते हैं कि यह हमारे जों जमेंगे या नहीं जमेंगे या नहीं फसल आने वाली है रवीकी वो आपने जमा के देख लिए उसका फेस्टिबल भी होता है और अब रवीकी फसल का फेस्टिबल भी आगे आने वाला है तो सारे फेस्टिबल चलते हैं दूसरी बात यह है कि जितने भी फेस्टिबल हैं चाहें वो कभी बने हैं मगर वो हैं हमार रही उसका कारण यह है कि अगर दीपावली जैसा फेस्टिवल या जो फेस्टिवल की ये स्रीच चल रही है अगर ये हमारी नहीं होती तो इसको भारत में तीन पर्षंट या दो पर्षंट लोग मना रहे होते जो बाहर से हैं तो सारे लोग नहीं मना रहे होते सारे लोग प धन्वती बोलें इसको या इसको बुद्ध की माता भी बोलते हैं इसको महा माया भी बोलते हैं माया लख्मी माया भी बोलते हैं माया भी बोलते हैं बहुत साई नाम हो सकते हैं इसके ना भी हो तो धन्वनती तो है क्योंकि ऐसी पत्थर पे जो स्टेचू बनी रही है बहुत बदल दिये, कुछ का नाम बदला गया, कुछ का समय बदला गया, कुछ का टाइम बदला गया, कुछ की कहानिय बदली गई, तो कहानी क्या जोड़ते हैं, कहानी जोड़ते हैं, कि कोई व्यक्ति जो आया है युद्ध जीत के उसकी खुसी मनाते हैं और उस व्यक्ति का कही पूजा और जिक्र होता नहीं है चलो वो बात भी छोड़ देते हैं मगर एक बात पैह है कि बुद्ध के बाद में जो लोग आराम में जाके रमन करते हैं बुद्ध के बाद को कि भिक्कों को तो भिक्को बोलते हैं, जो भिक्को है उसको भिक्को बोलेंगे, भंते बोलेंगे, बदंत बोलेंगे, महा थेरा बोलेंगे, थेरा बोलेंगे, उनके नाम तो फिक्स हैं, लगर जो आम लोग आराम में जाते हैं, उनका भी नाम है, आराम में जाके आराम बोलते ह आज के समय जिसको आप बुद्विहार बोलते हैं, उसको आराम, जैसे जो बोला जाता है, घोसित अराम, जैसे जैटतवनाराम, यानि ये उनके बिहारों के नाम है, आराम इसे बाद में लगता है, आराम का मतलब है जहांपर रमता है, जहांपर रमन करता है जहांपर कोई व्यक्ति साध्रा में तपस्था में मेडिटेस्ट में रमता है तो साध्रान व्यक्ति जब जाते थे तो उसको कहते थे कि ये आराम में रम रहा है तो वो कौन व्यक्ति है तो कहते थे ये राम है तो ये राम है यानि जो रमता था उसको भिकुना बोलके राम बोला करते थे और जो महिला रमती थी जाके उपोसत के दिन में उसको रमाई बोला करते थे या रामरी बोला करते थे या रमनी बोला करते थे रामरी सब्द तो नेपाल में अभी भी चलता है रमाई हमारे माराठ पे चलता है और भी सब्द है जो महिला पासमान, राम सिंग, ये राम राम, ये सारे जितने भी हैं, ये वही लोग हैं, जो वहां जाके आराम में जाके रमन करते थे, उनको राम बुला करते थे, जैसे कोई हजी करने जाता है मसलिमान, तो उसको कहते हाजी जी, वही हजी करने गया है, उस समय तो वह हजी है, मगर उनका नाम राम थाई, बाद में भी उनको राम ही कहने लगे, तो ये पर्था चली इसलिए बहुत सारे लोगों के, और हमारे ही लोगों के राम नाम मिलते हैं, बाकी जो तीन परशंट लोग है, उनके नाम के पीछे आगे पीछे राम नहीं मिलेगा, इसको ध्यान रखना, वो क्लेम तो करते हैं, कि उनका कोई जो भी कहानी वो बताते हैं, कि वो उनकी है, मगर नाम नहीं रखते वो, यानि नाम जो राम है, वो सारे हमारे ही हैं कोई रमन हम करते हैं रमते हमें वो अपना नाम नहीं रखते ये कमाल की बात है ध्यान की बात है इसको देखना चाहिए तो फैस्टिवल का अभी जो भारत में जगड़ा चल रहा है वो ये चल रहा है कि भी दिपावली बौद्धो की है या नहीं इसको एक साइड में रखिए, ये देखिए कि ये जो तोहार है, ये तोहार भारत के लोगों का है या नहीं, तोकि भारत के लोगों का अगर फेस्टिवल है, तो हम सब का फेस्टिवल है, इससे फरक नहीं पड़ता कि ये बुद्ध के समय का है, या उसके बात का है, या उसके बात बना इसके लिए भी एक्सपर्ट आपको बताएंगे कि कब क्या क्या की चीश कैसी भी है मगर यह तैह है कि यह जो फैस्टिवल की जितनी भी स्रीज है यह भारत की लोगों की है और कोई यह प्रूब कर दे कि भारत के लोगों की नहीं है तो उसको बहुत सारे सबूत देने हैं और वो साथी बड़े खास हैं जिसमें एक राजी पतेल जी हैं एक भोसेकर जी हैं एक इसमें हमारे तैसिलदार साहब हैं मोतिलाल आलमचंजी हैं और एक इसमें रमिस कटके जी हैं तो मैं सबसे पहले आप सभी से ये निविदन हैं कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़ फिरी हैं, आप अपने Facebook पे, अपने पेज पे, अपने Twitter पे, या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं, आप YouTube पे चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं, इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है, आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम सबका है, हम जो बताते हैं, वो भगवान बुद्ध का है, या महापुर्सों का है, उनी की बात को सरल भासा में बताते हैं, हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पे, कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूजी आपकी है, धन्यवाद। संगम सरनम गच्छामी, दूतियं पी बुद्धं सरनम गच्छामी, दूतियं पी धममर सरनम गच्छामी, दूतियं पी बुद्धं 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 सरनम गच्छामी,